डियर स्टूडेंट्स, आज हम एक और टॉपिक करने जा रहे हैं और चैप्टर है morphology of flowering plants and the topic is aestivation. अब एस्टिवेशन क्या होती है, कितने टाइप्स की होती है और हर टाइप जो होता है उसका क्या मतलब होता है, ये हम इस टॉपिक में कवर करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं एस्टिवेशन की। तो एस्टिवेशन है क्या? Aestivation is the mode of arrangement. मतलब बोलने का मतलब है कि ये एक किस्म की अरेंजमेंट है। अब किस चीज की अरेंजमेंट है ये मैं अब आपको बताने जा रहा हूं। तो it is a mode of arrangement of sepals और पेटल्स। ये आप पढ़ चुके हैं कि सेपल क्या होते हैं, पेटल्स क्या होते हैं। तो उनका जो मोड ऑफ अरेंजमेंट है किसी फ्लावर बड में, in a flower bud, in a floral bud with respect to the other members of the same whorl is called aestivation. Aestivation का मतलब होता है कि जैसे फ्लोरल बड में अगर हम देखें तो जो सेपल्स हैं, आपको होता है सेपल एक वर्ल बनाते हैं, पेटल्स एक वर्ल बनाते हैं, एंड्रोसियम एक वर्ल बनाता है और गाइनोसियम एक वर्ल बनाता है। तो किसी एक वर्ल में, चाहे वो सेपल का हो चाहे या पेटल्स का हो, तो अगर सेपल्स का हो तो सेपल एक दूसरे के साथ किस तरह से अरेंज्ड है, क्योंकि एक ही वर्ल के अंदर उनकी क्या अरेंजमेंट है, उस अरेंजमेंट के पैटर्न को, उस मोड ऑफ अरेंजमेंट को कहते हैं एस्टिवेशन। अब देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये कितने टाइप्स की होती है, आपको साथ-साथ समझ भी आ जाएगा। तो types of aestivation, aestivation basically चार टाइप की होती है। एक valvate and the second one is twisted, third one is imbricate and the last one is vexillary. तो मैंने आपको पहले भी बताया कि एस्टिवेशन एक मोड ऑफ अरेंजमेंट है जिसमें सेप-, सेपल्स और पेटल्स की अरेंजमेंट होती है एक फ्लारल, फ्लोरल बड में और एक दूसरे के रिस्पेक्ट में, पर वर्ल आपका एक ही रहेगा। और ये कितने टाइप की होती है? ये चार टाइप की होती है, Valvate, Twisted, Imbricate और Vexillary. अब हम अलग-अलग बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Valvate की। अब Valvate aestivation किस तरह की होती है? अब देखिए, Valvate, आ, aestivation में क्या करते हैं, जो सेपल्स और पेटल्स होते हैं एक वर्ल के, वो एक दूसरे को केवल टच करते हैं, ओवरलैप नहीं करते। मींस when sepals और petals in a whorl just touch each other. जो सेपल्स हैं या जो पेटल्स हैं वो एक दूसरे को केवल टच करते हैं मार्जिन्स पे विदाउट ओवरलैपिंग। अब देखिए मैं आपको समझाने जा रहा हूँ कि कैसे Valvate aestivation में पेटल्स या सेपल्स अरेंज्ड होते हैं। देखिए अगर हम यहाँ पर देखें, ये देखिए मान लीजिए हमने ये एक पेटल बनाया, ये देखिए ये दूसरा पेटल बनाया, ये तीसरा पेटल है, ये सपोज कीजिए चौथा पेटल है और ये पांचवा पेटल है। तो देखिए हमने पेटल्स बनाए, वो एक दूसरे को केवल मार्जिन पे टच कर रहे हैं पर कहीं भी उनकी ओवरलैपिंग नहीं हो रही है। ओवरलैपिंग का मतलब वो एक पेटल दूसरे पेटल के नीचे नहीं जा रहा है या कोई किसी पेटल का कोई हिस्सा ऊपर है तो वो मार्जिन पे एक दूसरे को टच कर सकते हैं पर कहीं भी ओवरलैपिंग नहीं दिखाते। अगर इस तरह की अरेंजमेंट हो, चाहे वो सेपल्स की हो चाहे वो पेटल्स की हो, तो इस तरह की जो aestivation होती है उसे कहते हैं Valvate। और अगर हम Valvate aestivation की अगर हम बात करें तो इसमें कैलोट्रोपिस एग्जाम्पल है, कैलोट्रोपिस। तो कैलोट्रोपिस में Valvate अरेंजमेंट होती है, मतलब जो सेपल्स और पेटल्स होते हैं वो मार्जिन्स पे एक दूसरे को टच कर सकते हैं पर ओवरलैप नहीं करेंगे। तो अब हम बात करते हैं जो दूसरी हमारे पास इसका जो टाइप है, the second type is twisted. अब देखिए Twisted में क्या होगा। Twisted, आप कह सकते हैं कि ये कर, एक तरह की ये रेगुलर ओवरलैपिंग है। इसमें आप ये लिख सकते हैं कि if one margin of one margin, ठीक है, एक मार्जिन की अगर हम बात करते हैं ऑफ the appendage overlaps, ठीक है, एक मार्जिन वो क्या कर रहा है, वो ओवरलैप कर रहा है that that of the next one, then that of the overlaps that of the other.
ठीक है, और you can say the next one, तब इस तरह की जो एस्टिवेशन है उसको क्या कहा जाता है, Twisted कहा जाता है। देखिए बहुत ही सिंपल है Twisted. अगर आप Twisted की बात करें तो Twisted में क्या होगा, देखिए अगर हम ये हमने एक ले लिया, मान लीजिए ये एक सेपल या पेटल है। अब देखिए इस नेक्स्ट को अगर आप ऑब्जर्व करें तो इसमें क्या है, ये वाला मार्जिन इसको ओवरलैप कर रहा है, और इस तरह से यहां देखिए अगर आप इसको भी देखिए तो ये, ये वाला जो है इसको ओवरलैप कर रहा है, यही पैटर्न नेक्स्ट रहेगा और यही पैटर्न इसके बाद रहेगा। तो अगर इस तरह की अरेंजमेंट हो, पेटल्स की हो चाहे सेपल की हो, जिसमें one margin of the appendage overlaps that of the another और that of the next one, such an aestivation is known as Twisted. Clear? तो Twisted में अगर हम बात करें तो यहां पर ओवरलैपिंग होती है, पर एक रेगुलर पैटर्न में ओवरलैपिंग होती है। तो इस तरह की जो एस्टिवेशन है उसको कहा जाता है Twisted. और इसका एग्जाम्पल है चाइना रोज, लेडी फिंगर, और इसके अलावा जो कॉटन है उसमें भी Twisted aestivation होती है। तो अभी तक हमने किया कि एस्टिवेशन क्या होती है, और एस्टिवेशन में अगर हम बात करें तो जो Twisted है वो क्या होती है और Valvate क्या होती है। अब हम इसके बाद जो थर्ड टाइप है उसको करने जा रहे हैं, और थर्ड है हमारे पास Imbricate. अब ये जो Imbricate है, Imbricate भी ऑलमोस्ट Twisted की तरह है, पर यहां पर जो सेपल्स और पेटल्स हैं वो ओवरलैप करते हैं, पर किसी रेगुलर पैटर्न में या किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं करते। तो what is this imbricate? If the margins of, if the margins of sepals और petals, if the margins of sepals or petals overlap one another but not in, not in any particular direction, वो किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में ओवरलैप नहीं करते हैं। तो इस तरह के जो एस्टिवेशन है उसको Imbricate कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर मैं Imbricate, अ, जो एस्टिवेशन है उसका डायग्राम आपको दिखाने जा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर ये मान लीजिए एक सेपल या एक पेटल बनाई, सपोज करें मैं पेटल का दिखा रहा हूँ। अब देखिए इसमें क्या हुआ, यहाँ ओवरलैपिंग हो रही है, ये देखिए ये ओवरलैपिंग हुई, और दूसरी मैंने इधर दिखाई, इसमें भी ओवरलैपिंग है, ये देखिए यहां भी ओवरलैपिंग हुई। अब यहां पर मैं एक और बना रहा हूं, ये देखिए, ये देखिए, और एक ये बनाई। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कोई पैटर्न नहीं है, कोई पर्टिकुलर पैटर्न नहीं फॉलो किया जा रहा है। तो इस तरह की जो एस्टिवेशन होती है उसे क्या कहा जाता है, उसको कहते हैं Imbricate. Imbricate देखिए यहां पर आप देखते हैं इसके दोनों मार्जिन ये इनके नीचे आ गए, एक इसके नीचे आ गया, ये वाला मार्जिन इसके नीचे है और ये वाला मार्जिन जो है इसके नीचे है। लेकिन यहाँ आप देखते हैं कि इस पेटल की अगर हम बात करें तो यहाँ ये ओवरलैप्ड है और यहाँ पर इसने ओवरलैप किया हुआ, तो ये किसी एक पैटर्न को फॉलो नहीं कर रहे हैं। अगर ऐसी सिचुएशन हो तो ऐसी इस टाइप की अरेंजमेंट को या इस टाइप की एस्टिवेशन को Imbricate कहा जाता है। और Imbricate में अगर आप देखें तो ये हमारे पास होता है केसिया, जिसे अ, अम-, अमलतास भी कहते हैं, और दूसरा हमारे पास जो सेकंड इसका एग्जाम्पल है वो है गुलमोहर। तो गुलमोहर और केसिया में एस्टिवेशन का जो टाइप है वो Imbricate है। अब सबसे इंपॉर्टेंट और जो लास्ट हमारी, अ, एस्टिवेशन है जिसे Vexillary कहा जाता है। देखिए इससे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी। अब ये Vexillary aestivation क्या होती है, मैंने आपको पहले बताया कि जो एस्टिवेशन का मतलब होता है कि ये सेपल्स और पेटल्स का एक मोड ऑफ अरेंजमेंट है किसी फ्लावर बड में, एक दूसरे के रिस्पेक्ट में किसी एक वर्ल में वो किस तरह से अरेंज्ड होते हैं, that pattern is known as aestivation. और मैंने डिस्कस कर लिया कि Valvate क्या होती है, अ, Twisted कौन सी होती है, Imbricate कौन सी होती है, और जो लास्ट टाइप है इसका ये है हमारे पास, अ, Vexillary। अब Vexillary में क्या होता है, यहाँ पर जो पेटल्स हैं वो नंबर फिक्स्ड होता है। टोटल इस केस में क्या होते हैं, टोटल जो आप, आपके पास पेटल्स होते हैं होते हैं 5। क्लियर, मतलब यहाँ पेटल्स का नंबर फिक्स्ड है। अब इन 5 में से भी जो सबसे बड़ा होता है उसका नाम होता है स्टैंडर्ड। देखिए सबसे बड़ा जो पेटल है उसका नाम है स्टैंडर्ड।
ठीक है। स्टैंडर्ड जो होगा वो लार्जेस्ट साइज का पेटल है। अब दूसरा, इसके बाद क्या होगा, दो लेटरल पेटल्स होंगे, एक स्टैंडर्ड हुआ और दो हुए लेटरल, लेटरल पेटल्स। अब ये लेटरल पेटल्स क्या होते हैं, इसके साइड में अभी मैं आपको डायग्राम में दिखाऊंगा। ये जो लेटरल पेटल्स है इनको विंग्स कहा जाता है। तो देखिए हर पेटल का नाम है, मतलब जो सबसे बड़ा है उसका नाम है स्टैंडर्ड, और जो दो लेटरल है जिनको ये ओवरलैप करता है उनको बोलते हैं विंग्स। और ये जो विंग्स होते हैं ये फिर ओवरलैप करते हैं टू स्मॉलेस्ट को। तो स्मॉलेस्ट, इन जो स्मॉलेस्ट है इनको कौन ओवरलैप करता है, ये विंग्स ओवरलैप करते हैं। और ये जो दो स्मॉलेस्ट होते हैं इनका ये बनाते हैं, इनको एंटीरियर पेटल भी कहते हैं, ये बनाते हैं कील। देखिए ये हमारे पास स्टैंडर्ड जो है ये सबसे बड़ा है, it is largest, और साथ में इसको सुपीरियर बोलते हैं, ये ऊपर है। और ये जो स्मॉलेस्ट है ये हमारे पास कौन से आगे, आ, ये एंटीरियर है, इसको आप लार्जेस्ट सुपीरियर या इसको पोस्टीरियर भी बोल सकते हैं। और ये जो ये, ये हमारे पास आगे जो कील होंगे ये स्मॉलेस्ट होंगे, ये एंटीरियर पेटल्स हैं। तो देखिए अब हम इसको किस तरह से अरेंज करेंगे। अब सबसे पहले हम बनाते हैं कि किस तरह की ये एस्टिवेशन होती है। अब ये है स्टैंडर्ड, देखिए अगर आप इसको देखें तो ये काफी बड़ा है, ये देखिए ये स्टैंडर्ड है। इस पेटल की अगर हम बात करें तो it is standard and number में ये एक है, एक, एक, एक ही होता है स्टैंडर्ड, और पोस्टीरियर भी आप इसको कह सकते हैं। और इसके अलावा ये ओवरलैप कर रहा है दो लेटरल्स को। ये देखिए ये जो दो हैं, ये देखिए एक बना लिया मैंने इधर को और एक मैं यहां को बना रहा हूं। ये देखिए ये जो दोनों ब्लैक कलर से मैंने बनाए, देखिए ये तो बनाया स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड बहुत बड़ा है और ये ओवरलैप कर रहा है इन दो को, तो ये है लेटरल। और लेटरल का मैंने जो दूसरा नाम आपको बताया, इन्हीं को विंग्स कहते हैं। ये दो होते हैं नंबर में। अब ये खुद ओवरलैप करते हैं स्मॉलेस्ट को, जिन्हें आप एंटीरियर पेटल्स कहते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये एंटीरियर पेटल्स हैं, ये देखिए ये एंटीरियर पेटल्स हैं।
और ये जो एंटीरियर पेटल्स हैं ये हमारे पास क्या आगे, ये आपस में ऐसे जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये, ये हमारे पास जो ग्रीन कलर के ये कौन से पेटल आ गए, ये आ गए एंटीरियर, और ये बनाते हैं कील। तो देखिए एक अरेंजमेंट है हमारे पास, स्टैंडर्ड एक होगा, विंग्स दो होंगे और कील भी जो दो स्मॉलेस्ट और एंटीरियर होते हैं वो बनाते हैं। तो इस तरह की एस्टिवेशन को कहा जाता है Vexillary, जो कि आप डेली लाइफ में बड़ी आसानी से ऑब्जर्व कर सकते हैं। पी मटर, और साथ में हमारे पास जो दूसरा आ गया वो बीन है। तो इनमें Vexillary aestivation होती है और इस ये जो Vexillary aestivation है इसको पेपिलियोनेसियस भी कहा जाता है। तो इसका जो दूसरा नाम है Vexillary का, it is papilionaceous aestivation. Clear? तो अभी मैं इसको रिपीट करने जा रहा हूं कि हमने क्या-क्या पढ़ा। हमने सबसे पहले पढ़ा कि एस्टिवेशन क्या चीज़ होती है, और अगर हम एस्टिवेशन की बात करें तो एस्टिवेशन एक मोड ऑफ अरेंजमेंट है सेपल्स और पेटल्स का किसी फ्लावर बड में with respect to the other members of the same whorl. और अगर हम इसकी बात करें तो ये चार टाइप की होती है, Valvate, Twisted, Imbricate और Vexillary. अगर हम Valvate की बात करें तो जब सेपल्स केवल एक दूसरे को टच करते हैं एक वर्ल में, ओवरलैप नहीं करते, तो उस तरह की एस्टिवेशन को कहा जाता है Valvate. और Valvate का अगर एग्जांपल देखें तो कैलोट्रोपिस। Twisted में एक तरह की रेगुलर ओवरलैपिंग होती है, इसमें one margin of the appendage overlap that of the next one. और अगर यह देखिए इसका जो मार्जिन है ये अगले वाले के साथ ओवरलैप कर रहा है, इसका इसके साथ ओवरलैप कर रहा है, इसका इसके साथ ओवरलैप कर रहा है, इसका इसके साथ ओवरलैप कर रहा है, and this pattern is followed throughout the whorl. और इसमें एग्जाम्पल होता है चाइना रोज, लेडी फिंगर और कॉटन। अब इसके बाद जो अगर नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो वो Imbricate है। Imbricate में भी ओवरलैपिंग होती है, हालांकि इसके टाइप्स होते हैं, लेकिन हम केवल एनसीईआरटी की बात कर रहे हैं। तो Imbricate में क्या होता है कि जब वो सेपल्स और पेटल एक दूसरे को ओवरलैप तो करते हैं पर किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं करते, तो उस तरह की उस जो एस्टिवेशन होती है वो कहलाती है Imbricate, जो कि केसिया और गुलमोहर में होती है। Uh, one of the most important aestivation is vexillary, और which is also known as papilionaceous. और इसमें क्या होता है, इसमें टोटल जो होते हैं वो हमारे पास क्या होते हैं, वो पांच होते हैं। तो इसमें जो हमारे पास लार्जेस्ट होता है, जिसे पोस्टीरियर भी आप कह सकते हैं, तो ये जो लार्जेस्ट होता है इसको स्टैंडर्ड कहते हैं।
ये क्या करता है, दो लेटरल, ये और ये, ये लेटरल है दोनों, इनको विंग्स कहते हैं, इनको ओवरलैप करता है। और ये जो लेटरल होते हैं ये फिर सबसे छोटे जो कि एंटीरियर पेटल्स कहलाते हैं उनको ओवरलैप करता है। तो ये जो एंटीरियर वाले दो स्मॉलेस्ट पेटल्स हैं वो मिल करके बनाते हैं कील। तो इस तरह की जो एस्टिवेशन होती है वो पी और बीन में पाई जाती है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे एंड्रोसियम की। एंड्रोसियम क्या होता है, आ, किस चीज़ से बना होता है और कितने टाइप के जो हमारे पास एंड्रोसियम होते हैं वो उनकी, उनमें अरेंजमेंट किस किस तरह की होती है, ये हम बात करने जा रहे हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.